Doraemon और नोबिता का समुद्री साहसिक कार्य। एक सुनहरा दिन Doraemon और नोबिता ने समुद्र किनारे घूमने का फैसला किया। समुद्र की लहरें उनका स्वागत करती हैं। Doraemon ने अपने जादुई गैजेट से एक पिकनिक बास्केट निकाला, जिसमें खाने की तरह-तरह की चीजें थी। नोबिता उत्साहित बिना समय गंवाए समुद्र में छलांग लगा देता है। समुद्र की ठंडी लहरें उसे गुदगुदी करती हैं। Doraemon अपनी जेब से एक जादुई सर्फबोर्ड निकालता है। साथ में वे दोनों सर्फिंग का मजा लेते हैं। तभी एक दोस्ताना डॉल्फिन उन्हें मिलती है। Doraemon और नोबिता उसके साथ समुद्री साहसिक कार्य में लग जाते हैं। सूरज ढलने लगता है और वे तारों के नीचे अपनी पिकनिक का आनंद लेते हैं। समुद्र की लहरों का संगीत सुनाई देता है। उनका दिन पूर्णता को प्राप्त होता है। Doraemon और नोबिता खुशी और ताजगी से भरे घर को लौटते हैं।